नमस्कार दोस्तों, मैं धीरेन्द्र आप सभी का स्वागत करता हूं AVTAR STUDY के इस प्लेटफॉर्म पर। आज में हम एक नया चैप्टर शुरू करेंगे रीजनिंग में, coding decoding. ठीक है, coding decoding बेसिक्स से अगर हम शुरू करें तो इसके पहले हमको जो हमारे अंग्रेजी का वर्णमाला अक्षर हैं 26 अक्षर, उनके मान याद करने होते हैं। ठीक है, तो आप सभी को जो उनके मान हैं वो कैसे याद करना है वो मैं बताऊंगा, और इसके साथ साथ जो उनके अपोजिट अक्षर होते हैं उन अपोजिट अक्षर को याद करने की जो शानदार ट्रिक है उस पर हम चर्चा करने वाले हैं। उसके बाद हम बात करेंगे इसमें कि कितने टाइप के क्वेश्चन हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं और वो क्या-क्या होते हैं, और पहला टॉपिक जो होता है वो क्या है, और जो कुछ नए इसमें coding decoding में ऐड किए गए हैं वो कौन से टॉपिक हैं और उनको हम किस तरीके से अच्छे से पढ़ेंगे। चलो शुरू करते हैं। देखिए, अल्फ़ाबेट्स तो आप जानते ही हैं क्या-क्या होते हैं और उनके मान भी आप जानते हैं कैसे याद करना होता है। ठीक है, देखिए लिखा हुआ है, हम्म, देखिए ये रहा। ठीक है, पहला है तो इसका मतलब ए क्या होगा, ए नंबर 1 पर होगा, बी दूसरे पर होगा, सी तीसरे पर होगा, डी चौथे पर है, E five, F six, G seven, eight H और नाइन आई। ठीक है, ऐसे टेन के, फिर एलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन, एन का चौदह होगा, ठीक है, ओ का पंद्रह होगा, पी का सोलह, क्यू का सत्रह, आर का अठारह, एस का उन्नीस, टी का बीस, यू का इक्कीस, वी का बाईस, डब्लू का तेईस, एक्स का चौबीस और वाई का पच्चीस और जेड का छब्बीस। ठीक है, अब देखो इसको याद करने के लिए बहुत सारे नियम भी होते हैं, बहुत सारे ट्रिक भी होती हैं, जैसे सिफलारिक्स हो गया, सिफलारिक्स हो गया, और सारी बहुत सारी ट्रिकें हैं, आप सभी को पता है। ठीक है, लेकिन बेसिक क्या है, अगर आप इसे चाहें तो आराम से दो तीन बार पढ़ेंगे, दो तीन बार पढ़ने के बाद आपको इसके सारे मान याद हो जाएंगे। ठीक है, लेकिन इसमें प्रॉब्लम कहाँ होती है, प्रॉब्लम होती है इसके अपोजिट मान याद करने की। तो अपोजिट कैसे करते हैं, आइए उसको हम देखते हैं कि अपोजिट मान जो होगा वो हम कैसे उसको हम याद करेंगे। ठीक है, देखिए तो आप सभी लोग इसको दो तीन, तीन से चार बार पढ़ेंगे, इसके जो मान हैं वो तुरंत आपको आसानी से याद हो जाएंगे। इसमें से कोई भी ट्रिक का कोई मतलब नहीं है। देखिए ट्रिक का मतलब कहाँ है मैं बता रहा हूँ। जैसे यहाँ पे हुआ, इनके जो मान याद करने हैं, ठीक है, अपोजिट मान, जो अपोजिट मान है वो कैसे हम याद करते हैं। देखो, कोई भी एक अक्षर है, अगर उन अक्षर के मान को आपस में जोड़ दिया जाए और जोड़ने पर 27 आता है तो उस कंडीशन में उन्हें माना जाता है कि वो क्या है, अपोजिट हैं। जैसे हमने कहा कि ए और ए का मान कितना है, एक, और जेड, जेड का मान कितना है, 26। अब इनके मानों को आपस में जोड़ने पर कितना आ रहा है, 27। तो जो भी कोई भी अल्फ़ाबेट्स होगा, दो अल्फ़ाबेट्स, उनके मानों को अगर जोड़ने पर उनका मान 27 आता है तो उस कंडीशन में उसे हम मानते हैं क्या, उसे हम मानते हैं कि वो क्या है, वो जस्ट अपोजिट है। दोनों क्या है, अपोजिट हैं। तो ऐसे ही अपोजिट जो हमारे अल्फ़ाबेट्स हैं उनका मान हम कैसे ज्ञात करते हैं, देखिए ध्यान से। जैसे ए, ए तो आप जानिए, ए का अपोजिट क्या होगा, जेड, जेड का अपोजिट क्या होगा, ए होगा। ऐसे ही बी, बी का अपोजिट बाय, ठीक है। तो आप बाय किसी से करते हैं तो वहाँ पे क्या ही नहीं मानते कि आपको ए, बी क्या है, आपके यूजफुल के लिए क्या है। तो बी और वाई क्या है, दोनों, दोनों क्या होंगे हमारे, दोनों अपोजिट होंगे। ऐसे ही सी और डब्लू, ठीक है, सी और डब्लू क्या होंगे, अपोजिट होंगे। यानी सी का डब्लू क्या होगा, अपोजिट, और डब्लू का अपोजिट क्या होगा, सी। उसके बाद यहाँ पे एक सेकेंड, सी का एक्स होगा, क्या होगा, एक्स। उसके बाद आएगा माउंटेन ड्यू, माउंटेन ड्यू तो आप पढ़े ही होंगे या पी ए भी होंगे ना। तो डी का अपोजिट क्या होगा, डब्लू, डब्लू क्या होगा, डी का अपोजिट। उसके बाद आएगा इवनिंग, इवनिंग तो आप जानते हैं ई और वी, ठीक है, ई और वी, ई और वी क्या है, एक दूसरे के अपोजिट हैं। अब देखो ई और बी की बात करें तो एक इवनिंग भी कह सकते हैं और लव भी कह सकते हैं, लव, ठीक है। तो लव में वी और ई क्या होता है, एक दूसरे के अपोजिट होता है, और ऐसे ही एल ओ भी क्या है, एक दूसरे का अपोजिट होता है। तो दोनों में एल ओ भी क्या है, एल जो है ओ का अपोजिट है, ओ जो है एल का अपोजिट है, वी जो है ई का अपोजिट है और ई जो है वी का अपोजिट है, ठीक है। उसके बाद आएगा फ्यू, फ्यू में यानी एफ और यू, एफ और यू क्या है, जस्ट अपोजिट है। उसके बाद क्या आएगा, एफ के बाद क्या आएगा, जी, और आप जानते हैं ग्रांड टैंक रोड अर्थात जीटी रोड, जी का टी क्या है, अपोजिट है। जीटी से याद रखेंगे, जीटी रोड मतलब शेरशाह सूरी, तो उससे क्या होगा, ये आपको याद रहेगा। उसके बाद क्या आएगा, उसके बाद आएगा हनी सिंह, एच एस मतलब क्या होगा, हनी सिंह या हाई स्कूल, ठीक है, किसी से भी याद कर सकते हैं, हाई स्कूल या हनी सिंह। उसके बाद क्या आएगा, इंडियन रेलवे, I R का मतलब इंडियन रेलवे, ठीक है, इंडियन रेलवे से आपको याद रहेगा। उसके बाद आएगा जैकलीन फर्नांडिस, जे के, जे क्यू, ठीक है, जे का अपोजिट क्या होगा, क्यू होगा, और क्यू का अपोजिट क्या होगा, जे होगा। उसके बाद जो आएगा वो आएगा हमारा कमला पसंद, के पी मतलब क्या होगा, कमला पसंद, ठीक है, क्या होगा बताओ, कमला पसंद। उसके बाद आएगा एल ओ, एल ओ तुम बता ही चुके हैं, लव, लव में दो होते हैं, एक एल, एल का ओ होगा, ओ का एल, और वी का ई और ई का वी। उसके बाद क्या आएगा, उसके बाद आ जाएगा last M N, M N आ जाएगा, ठीक है। तो एम एन ये क्या है हमारा लास्ट। तो ऐसे हम क्या कर सकते हैं, अल्फ़ाबेट्स के जो अपोजिट मान होते हैं उनको आसानी से हम याद कर सकते हैं, ठीक है। आइए आगे देखते हैं और हमको क्या-क्या याद करना है इसमें। देखो अल्फ़ाबेट के साथ साथ और क्या-क्या याद करना है आपको ध्यान देना है। पहले, पहले नंबर पर तो आपको अल्फ़ाबेट्स याद करना है, ठीक है। जो हमारे अल्फ़ाबेट्स हैं वो क्या क्या हैं, अल्फ़ाबेट्स हमारे जो भी हैं वो उनका मान और उनके जो अपोजिट होते हैं, ठीक है, उनका जो अपोजिट होता है उससे हमको याद करना है। उसके बाद हमको 1 से लेकर 30 तक, ठीक है, हमको स्क्वायर याद करना है, यानी वर्ग याद करना है, क्योंकि coding decoding में क्वेश्चन आपको मिलेंगे, वर्ग के भी मिलेंगे आगे, तो आपको वर्ग भी क्या करना है ये याद करना है 1 से 30 तक। उसके बाद आपको 1 से 20 तक आपको याद करना है घन अर्थात क्यूब, ठीक है। घन और स्क्वायर आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि रीजनिंग का जो coding decoding टॉपिक है वहाँ से यहाँ से अगर आपको याद है तो आप विद इन सेकेंड उसको कर सकते हैं। और इसके साथ साथ पूरे रीजनिंग में इसका यूज़ होता है, ठीक है, घन और वर्ग का, तो ये आपको याद करना है। बाकी जो बेसिक होता है तो आप जानते ही पहाड़ा आपको याद करना पड़ता है, तो वो तो सबको पता होगा, ठीक है। अब देखिए आगे और आपको क्या याद करना है। इसके बाद फिर आप, इसके बाद फिर आपको याद करना पड़ेगा, जैसे हम पहाड़े की बात कर चुके हैं, ठीक है, पहाड़े भी याद करना है तो पहाड़े भी याद कर लीजिएगा। और उसके बाद हम शुरू करेंगे कि हमको क्या-क्या इस coding decoding टॉपिक में क्या-क्या पढ़ना है, कितने टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं और क्या-क्या बन सकते हैं। देखो इसमें 3 टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। एक पहला होता है हमारा नंबर, या पहला होगा हमारा लेटर, लेटर कोडिंग, ठीक है। लेटर कोडिंग में क्या होता है, हम लेटर को कोड करते हैं, किसी अन्य भाषा में हम कोड करते हैं। लेकिन देखो चैप्टर ही क्या है, coding decoding. तो coding decoding का मतलब तो हम बताए नहीं शुरुआत में, लेकिन आप सभी लोग को पता होगा और सभी लोग कमेंट करके बताइएगा coding decoding का मतलब क्या होता है। अगर नहीं पता तो मैं अगले वीडियो में बता दूंगा, ठीक है। तो पहला टॉपिक हम क्या पढ़ेंगे, पहला टॉपिक पढ़ेंगे लेटर कोडिंग। उसके बाद दूसरा हमारा टॉपिक होता है नंबर कोडिंग, ठीक है। क्या होगा, नंबर कोडिंग। कैसे हम नंबर को आसानी से तरीके से कोड करते हैं और कोड करने के बाद कैसे हम उसको ज्ञान करते हैं, ये हम आपको यहाँ पे नंबर कोडिंग में ज्ञात करेंगे। उसके बाद तीसरा हमारा जो टॉपिक होगा उसे हम कहते हैं मिक्स कोडिंग, ठीक है। क्या होगा, मिक्स कोडिंग। अब देखो मिक्स कोडिंग में बैंकों की बात करें तो मिक्स कोडिंग में बैंकों में कुछ नए टॉपिक अभी ऐड किए गए हैं।
तो इसमें हम पढ़ेंगे क्या क्या जो हमारे ओल्ड टॉपिक थे, क्योंकि जो पुराने टॉपिक हैं उसको पढ़ना पड़ेगा क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं। अब जो नए टॉपिक जो बैंकों बैंक में ऐड किए गए हैं, ठीक है, बैंक में जो न्यू टॉपिक के जो कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चन ऐड किए गए हैं उसको भी हमको लास्ट में पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे सिर्फ तीन प्रकार के ही क्वेश्चन मिलते हैं, तीन टाइप के क्वेश्चन मिलते हैं, letter coding, number coding, mix coding. और मिक्स में जो पुराना था उसको पढ़ना है और जो नया अभी ऐड किया गया रिसेंटली उसको भी हम यहाँ पढ़ेंगे, ठीक है। अब देखते हैं सबसे पहला जो टॉपिक है उसको हम पढ़ते हैं कोडिंग, हाँ लेटर कोडिंग, ठीक है। देखिए लेटर लेटर कोडिंग में क्या होता है, आज हम क्वेश्चन टाइप नहीं किए हैं, ऐसे आपको बता रहे हैं, लेकिन कल हम अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपको दिखाएंगे। तो एक क्वेश्चन आपको हम दिखाते हैं कि जो लेटर कोडिंग का है उसको हम कैसे आसान तरीके से सॉल्व करते हैं, ठीक है। देखिए जैसे हमने लिखा किसी भी किसी चीज़ को हमने लिखा कि लिखा हमने होल्ड को होल्ड को होल्ड को लिखा जाता है आई आई पी एम और ई, ठीक है। होल्ड को लिखा जाता है I P M E, तो उसी कोड भाषा में सिल्क को क्या लिखा जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे अगर देखा जाए तो इस लेटर कोडिंग में जो पहला टॉपिक या जो पहला नियम लागू होता है उसे हम कहते हैं फॉरवर्ड, ठीक है, forward method, forward method. Forward में क्या होता है, तो फॉरवर्ड जो मेथड होता है या तो कुछ चीज़ें होंगी उस चीज़ों में वह प्लस करे या क्या करे माइनस करे, ठीक है। यानी जो कोड आपको दिया होगा उसमें कुछ कुछ चीज़ें प्लस करें या माइनस करें, ठीक है। तो उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं फॉरवर्ड कोडिंग। फॉरवर्ड कोडिंग में डायरेक्ट क्या होगा, डायरेक्ट सामने टू सामने वहाँ पे या तो प्लस करेगा या तो माइनस करेगा। लेकिन एक होता है रिवर्स यानी विपरीत। विपरीत जो होता है, विपरीत में क्या होता है, विपरीत में जैसे यहाँ पे कुछ दिया रहेगा आपको चार चीज़ें, उसमें क्या करेगा, क्रॉस कर देगा। क्रॉस कर देगा तो इसे क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं विपरीत तरीके से, अर्थात उसका जो नियम है वो कैसे होगा, विपरीत लेटर कोडिंग तरीके से सॉल्व होगा। लेकिन देखो ध्यान से पहले अगर क्वेश्चन की ओर हम आए, जो पहला हमारा क्वेश्चन है उसमें कह रहा है होल्ड को लिखा जाता है I P M E, तो सिल्क को उसी कोड भाषा में क्या लिखा जाएगा। अब देखो जो भी नियम यहाँ पे लग रहा है वही नियम यहाँ पे लागू होगा, वही नियम लगा करके हम यहाँ पे अपना आंसर आराम से प्राप्त कर सकेंगे, ठीक है। देखो अब देखो ध्यान से पहले होल्ड जो है इसमें नियम क्या लग रहा है, तो अभी एक आध पहली क्लास में हम इसके मान ऊपर लिख रहे हैं, लेकिन हम बाद में मान नहीं लिखेंगे पहले, क्योंकि हम नए हैं तो इसलिए हम पहले लिख रहे हैं, लेकिन बाद में इसका मान हमको याद हो जाएगा तो हम मान नहीं लिखेंगे क्योंकि हमको एग्जाम में मान नहीं लिखना है। देखिए होल्ड का एच का मान कितना होगा, एट होगा। ऐसे ही जो ओ है उसका मान कितना होगा? पंद्रह। एल का मान कितना होगा? बारह होगा और डी का मान कितना होगा? चार होगा। अब यहाँ पे हम आई वाला देखें तो आई का मान जितना होता है कितना होता है? आई का मान हमारा होता है नौ, पी का मान कितना होता है सोलह, एम का मान कितना होता है तेरह, डी का मान कितना होता है फाइव। अब देखो ध्यान से पहले यहाँ पे, तो यहाँ पे अगर देखें तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे एच से आई आने के लिए क्या करना पड़ेगा हमको? प्लस वन करना पड़ेगा। ओ से पी आने के लिए क्या करना पड़ेगा हमको? प्लस वन करना पड़ेगा। एल से एम आने के लिए क्या करना पड़ेगा हमको? प्लस वन करना पड़ेगा। ऐसे डी से ई आने के लिए हमको प्लस वन करना पड़ेगा। इसका मतलब जो लेटर कोडिंग का जो पहला पैटर्न है उसे क्या है, उसे बोलते हैं फॉरवर्ड पैटर्न। और फॉरवर्ड पैटर्न आप जानते हैं उसमें डायरेक्ट क्या होता है, प्लस या तो माइनस। तो इसमें क्या हो रहा है, प्लस या माइनस। यानी जैसे हम यहाँ पे जो, जो नियम यहाँ पे लगाए हैं वही नियम सिल्क में लगाएंगे और सिल्क में लगा करके अपना आंसर आराम से प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, तो क्या लग रहा है बताओ, प्लस वन। सीरीज किसकी है, प्लस वन की है, प्लस वन प्लस वन सब में हो रहा है। तो एस में प्लस वन करोगे तो बताओ क्या आएगा, टी आएगा। ऐसे ही आई में प्लस वन करोगे तो क्या आएगा बताओ, जे आएगा। एल में प्लस वन करोगे तो क्या आएगा बताओ, के आएगा, सॉरी क्या आएगा, एम आएगा। और के में प्लस वन करोगे तो क्या आ जाएगा, एल आएगा। तो हमारा करेक्ट आंसर जो आएगा वो क्या आ जाएगा, T J M L. Silk का कोड क्या होगा, टी जे एम एल। और यही हमारा क्या हो जाएगा, इसी, इसी को हम कहेंगे हमारा ये राइट आंसर होगा। ठीक है, समझ में आ गया। देखो तो ये क्या हो गया हमारा फॉरवर्ड पैटर्न, इसे हम कहते हैं फॉरवर्ड पैटर्न। लेकिन अगर, लेकिन अगर इसी को हम हटा दें और कहें कि बताइए कि ये जो है हमारा जो पैटर्न है, दूसरा पैटर्न लेटर कोडिंग का, इसे हम कहते हैं फॉरवर्ड पैटर्न, सॉरी क्या, क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं रिवर्स पैटर्न, अर्थात विपरीत पैटर्न। विपरीत पैटर्न वो क्या होगा, देखिए अगर विपरीत पैटर्न होगा तो उस कंडीशन में क्या हो सकता है, तो आपको सोचना है कि फॉरवर्ड पैटर्न है या विपरीत पैटर्न होगा या विपरीत श्रृंखला चल रही है यहाँ पे, तो रिवर्स पैटर्न जो होता है वो कैसे होता है। देखो ध्यान से, पहले जो रिवर्स पैटर्न होगा हमारा, रिवर्स पैटर्न, ठीक है, रिवर्स पैटर्न जो होगा वो कैसे सॉल्व होता है। तो हमने लिखा था अभी कि अगर जो होल्ड है, होल्ड को हमने क्या लिखा था, ठीक है, या हम कई और ले लेते हैं, यहाँ पे लिखते हैं जो हैंड है, उस हैंड को क्या लिखा हमने, हैंड को लिखा हमने ई ओ बी आई, तो उसी कोड भाषा में हमने सिल्क को क्या लिखना पड़ेगा। अब देखो ध्यान से यहाँ पे, तो एच का मान कितना होता है एट, और ए का मा-, ए का मान एक, एन का मान चौदह और डी का मान फोर। ई का मान क्या होगा, ई का मान फाइव है, ओ का मान सोलह, सॉरी ओ का मान कितना होगा, ओ का मान होगा पंद्रह, बी का मान दो, आई का मान नौ। तो ऐसे ही यहाँ पे कैसे जो नियम लग रहा है वो नियम क्या हो सकता है, देखो ध्यान से पहले क्या लग रहा है आपको। तो एच को देखो पहले ध्यान से, एच को क्या किया गया है यहाँ पे ना, जो एच है उसे पहले वाले से लास्ट वाले में तुलना करवाई जा रही है।
जो पहला वाला है उसको लास्ट किया गया, यानी यहाँ पे क्या किया, प्लस एक कर दिया तो आठ एक कितना हो गया, नौ हो गया। ऐसे देखो यहाँ पे पहला, ठीक है, पहला और यहाँ पे जो लास्ट से सेकेंड है उसे किया गया, यानी प्लस वन किया गया तो एक में कितना हो गया, दो हो गया। चौदह एक कितना हो गया, पंद्रह, और चार एक कितना हो गया, पाँच। तो ऐसे यहाँ पे क्या हो रहा है, इससे कहते हैं रिवर्स पैटर्न, यानी जो स्टार्टिंग का होगा उसकी तुलना लास्ट से की जाएगी और जो लास्ट होगा उसकी तुलना पहले से की जाएगी। अब यहाँ पे हम सेम नियम यहाँ पे लगा देंगे सिल्क में, ठीक है। एस है, एस का मान कितना होता है, उन्नीस होता है, आई का मान नौ, एल का मान बारह और के का मान ग्यारह, ठीक है। तो यहाँ पे हम जब रिवर्स पैटर्न लगाएंगे तो एस यानी उन्नीस में एक प्लस करोगे तो कितना हो जाएगा, बीस, और बीस किसका होता है, टी का। आई में एक प्लस कर दोगे तो कितना हो जाएगा, दस, दस मतलब दस क्या हो जाएगा, दस मतलब हो जाएगा जे। ऐसे ही के में प्लस वन करोगे तो कितना आएगा बताओ, एम आएगा, ठीक है, सॉरी एल में प्लस वन करोगे कितना आएगा, एम आएगा, और के में प्लस वन कर दोगे तो क्या आ जाएगा, एल। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसमें, L M J T, L M J T. तो ये हो गया हमारा रिवर्स पैटर्न, ठीक है। तो आज सिर्फ हम पैटर्न पर ही बात करेंगे और पैटर्न में बात करने के बाद कल हम इसमें आपको हैंड राइटिंग हमारा नोट्स जो है, ठीक है, उससे हम कॉपी करके आपको एक पीडीएफ बना करके बेहतरीन क्वेश्चन करवाएंगे। तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं। आप सभी लोग जो हम बताए हैं कि क्या क्या याद करना है उसको याद करते रहिएगा, ठीक है। कोडिंग डिकोडिंग के जो भी लेटर हैं उसको याद कर लीजिएगा और जो उसको स्क्वायर हैं, क्यूब हैं वो याद करिएगा और उसके जो अपोजिट मान हैं उसको आप याद रखिएगा, ठीक है। तो आज इतना रखते हैं, मिलते हैं कल, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।